एच बिस्टन में खेले गए भारत बनाम इंग्लैंड के बीच दूसरे T20 अंतरास्ट्रे मुकाबले में भारते टीम ने इंग्लैंड के खिलाफ जबरदस्त उरंचास रनों के जीत दर्ज करते हुए तीन मैचों की T20 सीरीज अपने नाम करते हुए 2-0 की बढ़हत हासिल कर ली है लेकिन मुकाबले के बाद कुछ ऐसा हुआ जिसके बाद भारत की जीत और भी जादा खास हो गई आपको बता दे कि एजबेस्टन T20 मुकाबले में पूर्व भारतिय कप्तान महेंदर सिंग धोनी ने टीम इंडिया के ड्रेसिंग रूम में एंट्री मारते ही सभी को हैरान कर दिया महेंदर सिंग धोनी ने शनिवार को दूसरे T20 मैच के बाद भारतिय ड्रेसिंग रूम में अचानक दस्तक दी और उसके बाद सभी खिलाडियों से बाते की और यूवा भारतिये खिलाडियों का मार्ग दरशन करते भी दिखाई दिये धोनी को सब ही खिलाडियों ने बड़े ही ध्यान से सुना तस्वीर में देखा जा सकता है कि कैसे भारतिय युवा स्टार बल्लेबाज इशान किशन कितने घौर से MS धोनी की बातों को सुन रही है आपको बता दे कि महेंदर सिंग धोनी की तस्वीरे BCCI ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर भी साजा की है BCCI ने धोनी की तस्वीरों को ट्वीट करते हुए लिखा कि हमेशा सब सुनते हैं जब धोनी बात करती है धोनी का ये अंदास फैंस को खासा पसंदा रहा है इतना ही नहीं बलकि भारती टीम के स्टार विकिट की पर बल्ले बाज रिशपंत भी महेंदर सिंग धोनी से मुलाकात करते दिखाए दिये जिसकी तस्वीर खुद खिलारी ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर साजा की आपको बता दे कि महेंदर सिंग धोनी ने साल 2020 में क्रिकिट को अलविदा कहा था आज ही के दिन यानि कि 10 जुलाई 2019 को महेंदर सिंग धोनी ने अंतराश्ट्रे क्रिकिट में अपना आखरी मुकाबला खेला था महेंदर सिंग धोनी ने आखरी बार विश्व कप 2019 के सेमी फाइनल में न्यूजिलेंड के खिलाफ वल्ले बाजी की थी जहां पूर भारते कप्तान ने 50 रनों की बहु मूले पारी खेली थी लेकिन MS धुनी उस मुकाबले में दुर्बाग के पून तरीके से रन आउट हो गए जिसके बाद भारते टीम वो विश्व कप से बाहर हो गई थी हाला की ये मुकाबला 9 जुलाई को खेला गया था लेकिन बारिश के चलते MS धुनी ने रिजर्व दिन याने की 10 जुलाई को आखरी बार अंतराश्ट्रे क्रिकेट में बतौर खिलाडी आखरी बार बल्ले बाजी की थी इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रही है वन इंडिया के साथ